Hello all, my name is Krish Naik and welcome to my YouTube channel. So guys, आज एक अमेजिंग playlist में स्टार्ट करने वाला हूँ जिसको हम लोग बोलते हैं natural language processing. अब ये काफ़ी इंपॉर्टेंट playlist है। हम लोग ने मशीन लर्निंग देख चुके हैं, हम लोग डीप लर्निंग के बारे में थोड़ा कुछ जानते हैं, हम लोग Stats देख चुके हैं, हम लोग पाइथन देख चुके हैं। अब Natural language processing क्या होता है, उसका रोड मैप क्या है, अगर आपको वो पढ़ना है। और हमेशा याद रखिए Natural language processing आप बहुत मशीन लर्निंग और डीप लर्निंग के साथ डेफिनेटली कर सकते हैं। तो ये बारे playlist में पूरा मैं NLP के रिलेटेड वीडियोस डालूंगा और कंप्लीटली एंड टू एंड समझाऊंगा आपको सारे चीज़ों के साथ। तो चलिए शुरू करते हैं without wasting any time. Please make sure that you subscribe the channel, bell notification icon press कर दीजिएगा और सारे दोस्तों को शेयर कर दीजिएगा ये सारा वीडियोस। तो मैं अपना स्क्रीन शेयर करता हूँ और यहाँ हम लोग डिस्कशन करने वाले हैं Roadmap To Learn Natural Language Processing. पहली बात तो हम लोग बहुत सारी यूज़ केसेस, ठीक है, अगर थोड़े यूज़ केसेस के बात, बारे में बात करें, आप जाइए गूगल में, गूगल डॉट कॉम, ठीक है, वहाँ पे जाके इमेज सर्च करिए, ठीक है। अब ये इमेज सर्च में क्या होता है, आप यूजुअली सर्च में लिखते हैं let's say cat, cat eating food, ठीक है। अब जब आप ये इंफॉर्मेशन लिख देते हैं वहाँ सर्च बार में, तो आपको ऑटोमेटिकली एक इमेज आ जाएगा जो स्पेसिफिकली वहाँ पे एक स्पेसिफिक कैट होगा। Let's say ऐसे कैट बना दे रहा हूँ, मेरा डायग्राम ऑब्वियसली ख़राब है बट जस्ट इमेजिन, ठीक है, इमेजिन कर लीजिए। अब ये कैट प्रॉबेबली खाना खा रहा है, let's say, ऐसे टाइप का आपको इमेज आ जाता है। अब यहाँ आप देखिए ये टेक्स्ट टू एक इमेज में कन्वर्ट हो रहा है। मैं अभी यहाँ पर एक एग्जांपल ले रहा हूँ आपको, बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट एग्जांपल्स हम लोग आगे देखेंगे, बट यहाँ एक अमेजिंग थिंग देखिए, टेक्स्ट जब भी हम दे रहे हैं गूगल सर्च को, तो वो समझ रहा है वो टेक्स्ट है और उसको कन्वर्ट कर रहा है एक स्पेसिफिक इमेज में, ठीक है। कभी भी आपका इनपुट फीचर और इनपुट डेटा टेक्स्ट के फॉर्मेट में होता है और अगर आपका एप्लीकेशन उसको समझ के सही टाइप का रिस्पॉन्स या आउटपुट देता है, वहां पे हम लोग स्पेसिफिकली Natural language processing का इस्तेमाल करेंगे, ठीक है। तो अभी तक हम लोग ने मशीन लर्निंग एल्गोरिथम्स देखा है। मशीन लर्निंग एल्गोरिथम में हम लोग क्या करते थे, डेटा रहता था यहाँ पे, राइट। ये डेटा पे हम लोग बहुत सारा प्रोसेस अप्लाई करते थे, जैसे फीचर इंजीनियरिंग, ईडीए, वो सारा चीज़। उसके बाद हम लोग इसको मॉडल को देते थे, ये डेटा को मॉडल पे ट्रेन होता था और इस मॉडल क्या करता है, एक स्पेसिफिक आउटपुट देता है, राइट। उसका मतलब अब कभी भी मेरा न्यू इनपुट डेटा दूं मैं और उसके रिलेटेड कुछ आउटपुट आ जाएगा। अब let's imagine कि मेरा डेटा अगर टेक्स्ट है तो मैं डायरेक्टली एक स्पेसिफिक मॉडल को दूंगा तो उसको मॉडल को नहीं समझ में आएगा, ठीक है। मॉडल को डेफिनेटली नहीं समझ में आएगा क्योंकि टेक्स्ट डेटा, टेक्स्ट इंफॉर्मेशन जो होता है वो ह्यूमन कॉन्वर्सेशन के हिसाब से, जब दो ह्यूमन बात कर रहे हैं, हम लोग एक लैंग्वेज में बात करते हैं, तो यहाँ पे एक स्पेसिफिक टेक्स्ट निकलता है, राइट। जैसे मैं बोल रहा हूँ how are you, तो ये टेक्स्ट सेंटेंस है, ये डायरेक्टली एप्लीकेशन को नहीं समझ में आता है, ठीक है। तो अगर मेरे को एप्लीकेशन को समझाना है ये टेक्स्ट इंफॉर्मेशन है क्या, अच्छी तरीके से और उसके रिस्पॉन्स में एक स्पेसिफिक आउटपुट लाना है, उस केस में मैं NLP यूज करूंगा, natural language processing. तो इन शॉर्ट अगर मैं NLP के बारे में बात करूं तो यहां पे आपका इनपुट डेटा टेक्स्ट फॉर्म में हो सकता है या ऑडियो फॉर्म में हो सकता है या इवन वीडियो फॉर्म में हो सकता है, बट ये वीडियो में हम लोग फ्रेम्स नहीं कंसिडर करेंगे, बट वीडियो के अंदर का ऑडियो हम लोग कंसिडर करेंगे और ये ऑडियो को लेके हम ऐसा मॉडल ट्रेन करेंगे कि वो मॉडल उसको समझ पाए। एक एग्जांपल, आई होप आप लोग ने एलेक्सा देखा होगा, आप लोग ने गूगल होम देखा होगा। हम लोग बोलते हैं Alexa play this song, right, और what is the temperature outside, और उसके हिसाब से एलेक्सा क्या वो सेंटेंस को समझती है और समझती है समझता है और उसके हिसाब से आपको एक स्पेसिफिक आउटपुट देते हैं, राइट। ठीक है, बाहर का टेम्परेचर इतना है, ठीक है, तो ऐसे टाइप का आपने सिनेरियोज देखे हुआ। तो ये चीज जो टेक्स्ट डेटा है वो मॉडल कैसे समझता है, उसके हिसाब से कैसे आउटपुट लाता है, वो सारा चीज हम लोग इस प्लेलिस्ट में डिस्कशन करने वाले हैं। और बहुत सारा amazing end to end application हम लोग देखेंगे NLP के रिलेटेड, जो काफी इंपॉर्टेंट होगा। अब NLP के बारे में गाइस, अभी भी जो मास्टर्स और पीएचडी करते हैं, राइट, सबसे ज्यादा रिसर्च NLP रिलेटेड ही होता है। क्यों? क्योंकि यूज केसेस बहुत ही अच्छा है। गूगल, इवन गूगल, अभी गूगल ट्राई कर रहा है कि कभी भी आपके, आप जब भी बात करते हैं, ठीक है, आप जब भी बात करते हैं उसके रिलेटेड कोई वॉइस, उस वॉइस में सरकाजम होता है, राइट। सरकाजम मतलब अगर कोई बात कर रहा है, दुखी से बात कर रहा है, हैप्पीली बात कर रहा है या फनी वे में बात कर रहा है, वो भी पहचाना बहुत इंपॉर्टेंट है और गूगल ट्राई कर रहा है उसको क्रैक करने का, ठीक है। तो आई होप आप लोगों को एक सिंपल सा अंडरस्टैंडिंग आ गया है कि NLP क्या होता है, ठीक है। और यहाँ पे some of the use cases के बारे में बात करूं, एक बहुत ही सिंपल यूज केसेस के बारे में बात करूं, आपका यूज केसेस हो सकता है चैटबॉट, ठीक है, आपका यूज केसेस होता है sentiment analysis, right, sentiment analysis, text classifications, text classification, ये बहुत सारे अमेजिंग अमेजिंग यूज केसेस हैं जो NLP के थ्रू से हो सकता है। ऑब्वियसली आपने एलेक्सा देखा होगा, आपने गूगल होम देखा होगा, वो भी NLP कहीं ना कहीं यूज करते हैं, ठीक है। अब हम लोग ये प्लेलिस्ट में क्या करने वाले हैं, देखिए ये जो टेक्स्ट डेटा है, राइट, जब भी हमारा इनपुट डेटा टेक्स्ट होता है ना, हमको, हम लोगों को इसको एक अलग फॉर्मेट में, इसको अलग फॉर्मेट में कन्वर्ट करना पड़ता है। इस फॉर्मेट को हम लोग बेसिकली बोलते हैं वेक्टर्स। ये वेक्टर्स न्यूमेरिकल फॉर्म में होता है और यहां से यहां जब हम लोग कन्वर्ट करेंगे तभी ये वेक्टर जो हम लोग आगे मॉडल को देंगे तभी वो मॉडल समझ पाएगा, क्योंकि मॉडल हमेशा याद रखिए मैथमेटिकली इक्वेशंस होता है अंदर, राइट, मॉडल में कोई भी एल्गोरिथम का नाम आप ले लीजिए, तो जब ये मैथमेटिकल इक्वेशन यूज होता है अंदर, तो मॉडल हमेशा चाहेगा कि मुझे जो इनपुट डेटा आए वो in the form of numbers आए। और इस केस में हम लोग जब टेक्स्ट टू वेक्टर्स में कन्वर्ट करते हैं, ये यूजुअली न्यूमेरिकल फॉर्मेट में होता है, ठीक है, न्यूमेरिकल फॉर्मेट में होता है।
और उसके बाद हमारा इसके स्पेसिफिक कुछ भी आउटपुट आ सकता है, ठीक है। तो हम लोग देखेंगे कि रोड मैप क्या होता है और इस टेक्स्ट टू वेक्टर्स को, टेक्स्ट टू वेक्टर्स के कन्वर्शन को हम लोग बेसिकली बोलेंगे text pre processing, text pre processing, ठीक है। इसको हम लोग एक और वर्ड दे सकते हैं जिसको हम लोग बोलते हैं वर्ड एम्बेडिंग्स। वर्ड एम्बेडिंग मतलब हम लोग कोई भी एक वर्ड को लेंगे और उसको उस उस उस, उस तरीके से, कुछ तरीका होता है मैं जो जिसके बारे में अभी बात करूंगा, तो वो वर्ड्स को बेसिकली हम लोग कन्वर्ट करते हैं वेक्टर्स के फॉर्मेट में, और वो वेक्टर्स मॉडल समझ पाता है कि ठीक है ये स्पेसिफिक वर्ड के बारे में है और उसके हिसाब से बहुत सारे फंक्शनैलिटीज कर सकता है। तो ये है एक generic brief info about natural language processing. But सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो हमको समझना है वो है road map, road map of NLP. हम लोग क्या क्या पढ़ने वाले हैं इस स्पेसिफिक प्लेलिस्ट में, ठीक है। और ये रोड मैप काफी इंपॉर्टेंट है किसी को भी natural language processing पढ़ना है। और ये NLP का बात करूं, दो तरीके दोनों जगह यूज होता है, एक है मशीन लर्निंग, एक है डीप लर्निंग। हम लोग डेफिनेटली स्टार्ट करेंगे मशीन लर्निंग से, बट जैसे हम लोग आगे जाएंगे हम लोग डीप लर्निंग के बारे में भी बात करेंगे, ठीक है। तो अगर मैं रोड मैप बनाऊं, हम लोग बेसिकली जाएंगे बॉटम टू टॉप अप्रोच, जो मुझे हमेशा पसंद है। तो let's say कि मेरा फर्स्ट स्टेप जो हमेशा करना चाहिए आप लोगों को भी, फर्स्ट स्टेप जब आप NLP पढ़ रहे हैं, राइट, आपको थोड़े टर्म्स के बारे में पता होना चाहिए जिसे हम लोग बोलते हैं text pre processing. Text pre processing एक ऐसा स्टेप्स है कि यहाँ पे हम लोग फोकस करेंगे, ठीक है, और इसको मैं स्पेसिफिकली लेवल वन बोलता हूँ, ये मेरा लेवल वन होगा, ठीक है। यहाँ पर हम लोग स्पेसिफिकली चेक करेंगे कि डेटा को कैसा क्लीन करना चाहिए, टेक्स्ट को कैसा क्लीन करना चाहिए, टेक्स्ट में रेगुलर एक्सप्रेशन कैसा करना चाहिए, और उसके अलावा हम लोग ये भी देखेंगे कि सेंटेंसेस को वर्ड्स में कैसा कन्वर्ट करना चाहिए, वर्ड्स को आगे वर्ड्स को क्लीन कैसा करना चाहिए, वर्ड्स का बेस फॉर्म कैसा फाइंड आउट करना चाहिए। तो यहाँ पे थोड़े टेक्निक्स हम लोग जो यूज करने वाले हैं जिसे हम लोग बोलते हैं टोकनाइजेशन, लेमेटाइजेशन, ठीक है, लेमेटाइजेशन, और इसमें हम लोग और भी यूज करेंगे जिसे हम लोग बोलते हैं स्टॉप वर्ड्स। तो ये रहेगा हमारा लेवल वन। जब भी हम लोग प्रॉब्लम नेक्स्ट वीडियो में जब से बात करने जाऊंगा तो मैं स्पेसिफिकली स्टार्ट करूंगा लेमेटाइजेशन, टोकनाइजेशन, स्टेमिंग। स्टेमिंग भी बोलते हैं, एक और वर्ड, एक और एक और टेक्निक है जिसको हम लोग स्टेमिंग भी बोलते हैं, ठीक है। हम लोग ये जानेंगे ये सारे चीज क्या है और ये क्यों इतना ज्यादा यूजफुल है। अब नेक्स्ट स्टेप में जाते हैं हम लोग। नेक्स्ट स्टेप को हम लोग भी फिर से level two text pre processing बोलते हैं, ठीक है। और यहाँ हम लोग से हम लोग बॉटम टू टॉप अप्रोच में जाएंगे सो that हमारा लर्निंग प्रोसेस ईजी हो। तो ये रहा मेरा टेक्स्ट प्री प्रोसेसिंग, और ये text pre processing next step होता है हमारा, ये भी है फर्स्ट लेवल, ये है लेवल टू, ठीक है। यहां पर हम लोग सीखेंगे स्पेसिफिकली सब amazing ways of converting words into vectors. यहां पे हम लोग फोकस करेंगे वर्ड्स को, हम लोग यहां पर फोकस करेंगे, मैं यहां भी नहीं लिख देता हूं, रुकिए। यहां हम लोग फोकस करेंगे जस्ट अ सेकेंड, यहाँ पे हम लोग फोकस करेंगे वर्ड टू वेक्टर्स कैसे कन्वर्ट होता है, ठीक है। तो यहाँ टेक्स्ट प्रोसेसिंग में मैं लिख दूंगा बैग ऑफ वर्ड्स, एक बहुत ही अमेजिंग वे है, bag of words, one hot encoding, ठीक है, और T F I D F, unigrams, bigram, N G, n grams, ऐसे सारे चीज हम लोग बोल सकते हैं इसको, ठीक है। तो हम लोगों का सेकेंड लेवल जो होगा हम लोगों का लर्निंग प्रोसेस में, यहां से यहां जब हम लोग जाएंगे तो हम लोग नेक्स्ट स्टेप में ये सारा चीज पढ़ेंगे, bag of words, one hot encoding, T F I D F, unigram, n grams. और इसका मेन एम, जो भी ये टेक्निक हम लोग यूज कर रहे हैं लेवल टू में, वो बेसिकली कन्वर्ट करता है कोई भी वर्ड्स को वेक्टर के फॉर्म में। चलिए नेक्स्ट स्टेप में चलते हैं, जो है हमारा लेवल थ्री। लेवल थ्री में हम लोग अब देखेंगे बहुत ही इंपॉर्टेंट थिंग्स, और यहाँ पे हम लोग बोलते हैं इसको level three of text pre processing. और यहाँ हम लोग स्टार्ट करेंगे लर्न करना एक amazing technique of converting word into vectors, जिसको हम लोग बोलते हैं वर्ड टू वेक, ठीक है, वर्ड टू वेक। और एक स्पेशल लाइब्रेरी हम लोग यूज करेंगे जिसको हम लोग बोलते हैं जेनसिम। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ जेनसिम, जो वर्ड टू वेक को आपको इजीली इंप्लीमेंट करने देगा। और इसमें हम लोग दो तरीके का वर्ड टू वेक देखेंगे, एक है सीबॉ और एक है स्किपग्राम, ठीक है। जो ये सेकेंड और लेवल थ्री है, यहाँ पे हम लोग देखने वाले हैं कैसे हम लोग वर्ड्स को एक वेक्टर में एफिशिएंटली, कुछ प्रॉब्लम्स होता है bag of words, one hot encoding, T F I D F में, इसीलिए हम लोग यूज करते हैं वर्ड टू वेक, ठीक है। तो हम लोग जानेंगे कि कैसे हम लोग टेक्स्ट को वेक्टर्स में कन्वर्ट कर सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट स्टेप में हम लोग जाएंगे और यहाँ पे हम लोग सॉल्व करेंगे some amazing machine learning use cases. कैसे मशीन लर्निंग यूज केसेस हम लोग यहाँ पे सॉल्व एमएल यूज केसेस। अब जो हम लोग यहाँ पर machine learning use cases solve करेंगे, हम लोग बेसिकली एल्गोरिथम्स यूज करेंगे, ये सारे text pre processing technique use करेंगे, और some of the use cases, जो यूज केसेस का अगर मैं बात करूं, थोड़े यूज केसेस जिसको हम लोग बोलते हैं spam classification, spam classification, text classification, text similarity, text summarization, ये सारा यूज केसेस हम यहाँ पर सॉल्व करेंगे लेवल फोर में। तो ये रहा इतने सारे स्टेप्स। अब नेक्स्ट स्टेप में जाते हैं। यहां रहा, मतलब ये जितने भी स्टेप्स है लेवल फोर तक, हम लोग बेसिकली मशीन लर्निंग में ही काम कर रहे होंगे यहां तक, ठीक है। अब लेवल फाइव में जब जाते हैं तो पहली चीज आपको हमेशा अंडरस्टैंडिंग होना चाहिए आपको डीप लर्निंग का। अब हम लोग डीप लर्निंग में घुस रहे हैं, तो यहां आपको क्या अंडरस्टैंडिंग होना चाहिए, आपको get the understanding of understanding of A N N. A N N मतलब आर्टिफिशियल न्यूरल नेटवर्क, जिसको हम लोग फुल्ली कनेक्टेड लेयर्स भी बोलते हैं। ये हमारा डीप लर्निंग का बहुत ही इंपॉर्टेंट इंट्रोडक्शन होगा। यहाँ पे हम लोगों को स्पेसिफिकली लॉस फंक्शन, ऑप्टिमाइजर्स, ये सारा चीज समझना है, ठीक है। ऑलरेडी मैंने, मैं तब तक ले इसे इस सब का भी playlist hindi में भी बना दूंगा, सो that आप लोगों को ये काफी यूजफुल और इंपॉर्टेंट हो। उसके अलावा जब नेक्स्ट स्टेप में अगर जाता हूं तो नेक्स्ट स्टेप हमारा ये कंप्लीट होने के बाद होता है something called as embedding layers.
एम्बेडिंग लेयर्स, ये एम्बेडिंग लेयर भी टेक्स्ट प्री प्रोसेसिंग टेक्निक है। यहाँ पे हम लोग फिर से यूज करेंगे word to vec, but deep learning point of view से। आप न्यूरल नेटवर्क में ये वर्ड टू वेक कैसे बना सकते हैं वो सारा चीज हम लोग डिस्कशन करेंगे, ठीक है। तो ये रहा मेरा लेवल फाइव, ठीक है, लेवल फाइव, और ये रहा मेरा लेवल सिक्स। तो आई होप आप लोगों को ये समझ में आ रहा हो यहां तक, ठीक है। और ये पूरा रोड मैप है, मैं ये प्लेलिस्ट में इस तरीके से ही पढ़ाऊंगा। उसके बाद हम लोग घुसते हैं थोड़ा हार्ड टेक्निक्स में, और उस टेक्निक को हम लोग स्पेसिफिकली बोलेंगे आरएनएन। तो इसके बाद हम लोग समझेंगे आरएनएन क्या होता है, आरएनएन क्या होता है, एलएसटीएम आरएनएन क्या होता है, बाई डायरेक्शनल एलएसटीएम आरएनएन क्या होता है। उसके अलावा हम लोग देखेंगे encoders, decoders, right, attention models, ये सारा चीज हम लोग पढ़ेंगे डीप लर्निंग के सेट में। और यहाँ पे हम लोग देखेंगे कि ये सारे मॉडल्स टेक्स्ट डेटा को कैसे हैंडल करते हैं, और बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट यूज केसेस भी हम लोग देखेंगे वो सॉल्व कैसा होता है। इसके ऊपर अगर मैं एक और लेवल में जाऊं तो हमारा नेक्स्ट लेवल जो यूज होगा हम लोग पढ़ेंगे, उसको हम लोग बोलते हैं ट्रांसफॉर्मर्स। ट्रांसफॉर्मर्स, और ट्रांसफॉर्मर में बहुत सारे डिफरेंट टाइप्स ऑफ ट्रांसफॉर्मर है, वो सारे चीज हम लोग देखने वाले हैं। उसके बाद जो फाइनल स्टेज हमारा जो होगा उसको हम लोग बोलेंगे बर्ट। बर्ट होगा हमारा लास्ट स्टेप, और यहां हम लोग स्पेसिफिकली एक अमेजिंग लाइब्रेरी यूज करेंगे जिसे हम लोग कहते हैं हगिंग फेस। ओके, हगिंग फेस के बारे में हम लोग जानेंगे। इसके अलावा मशीन लर्निंग के साइड में हम लोग यूज करेंगे library called as NLTK, spaCy, है ना। उसके बाद हम लोग और लाइब्रेरीज यूज करने वाले हैं, जैसे हो गया टेंसरफ्लो और पाइटॉर्च। तो ये सारे लाइब्रेरीज हम लोग बेसिकली यूज करेंगे प्रैक्टिकल पर्पस के लिए। तो इस टाइप का रोड मैप डेफिनेटली मैं डिफाइन करना चाहूँगा सबके लिए, क्योंकि ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रोड मैप है और ये आपको डेफिनेटली हेल्प करेगा सारा चीज़ समझने के लिए, ठीक है। तो चलिए अगले वाले वीडियो से जो भी मैं NLP के वीडियो डालूंगा, मैं यहाँ टेक्स्ट प्री प्रोसेसिंग से स्टार्ट करूंगा और यहाँ पे मैं कॉम्बिनेशन रखना चाहता हूँ थियरी और प्रैक्टिकल का दोनों। बट इन शॉर्ट ये रहा रोड मैप ऑफ NLP, और आई होप आप लोगों को NLP का इंपॉर्टेंस भी पता चला है। कभी भी कभी भी मेरा कोई टेक्स्ट डेटा, इनपुट डेटा होता है, मॉडल को समझाने के लिए मुझे कुछ स्टेप्स करने पड़ते हैं, और उस मॉडल को कुछ टास्क परफॉर्म करवाने के लिए कोई भी टेक्स्ट डेटा से हम लोग specifically natural language processing use करेंगे। और NLP बोथ मशीन लर्निंग और डीप लर्निंग दोनों में काम आता है। तो आई होप आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया हो। This was it from my side. Please make sure that you subscribe the channel, press the bell notification icon. I'll see you all in the next video. Have a great day. Thank you one all. Bye bye. Take care.